Hello friends, welcome back my YouTube channel cook with hub. आज मैं आप लोगों को राजस्थानी कढ़ी बनाना बताऊंगी। यह कढ़ी बहुत ही लाजवाब बनती है। चलिए शुरू करते हैं। यहाँ दो चार तेज़पत्ता, दो तीन लहसुन की कलियाँ, दो इंच अदरक का टुकड़ा, गोल मिर्च, लौंग, दो बड़ी इलायची और दालचीनी का छोटा सा टुकड़ा। दो टेबल स्पून हमने लिया है यहाँ पर मेथी, जो कि हमारे कढ़ी का टेस्ट दोगुना कर देता है। अब यहाँ पर हमने मसालों में आधा टेबल स्पून एवरेस्ट मसाला, आधा टेबल स्पून कस्तूरी लाल मिर्च, आधा टेबल स्पून हल्दी और आधा टेबल स्पून गरम मसाला। चार पांच प्याज के टुकड़ों को हमने चॉप कर लिया है। यहाँ पे लिया है हमने ढाई सौ ग्राम बेसन। हमने सात लोगों के लिए ये कढ़ी बनानी है। अब हमने गैस पर कढ़ाई चढ़ा लेना है बिल्कुल मीडियम फ्लेम पे। अब इसमें चार से पाँच बड़े चम्मच हमने सरसों ऑयल डालना है। चॉइस आपकी है, आप जो भी तेल खाते हैं आप उसको डाल सकते हैं, पर हमारे यहाँ सरसों का तेल ही यूज़ होता है। अब जब तक तेल गर्म हो रहा है हम लोग कढ़ी का पकौड़ी बना लेते हैं। पकौड़ी बनाने में भी टाइम लगता है। चलिए पकौड़ी की तरफ चलते हैं। यहाँ पर हमने बेसन और प्याज को अच्छी तरह से मिक्स करना है। आप अपने अकॉर्डिंग मिर्च को कम या ज़्यादा डाल सकते हैं, आप जितना तीखा खाना पसंद करते हैं। इसमें काला नमक और जीरे का थोड़ा पेस्ट बनाकर आधा टेबल स्पून इसको डाल दें, जिससे टेस्ट हमारा और अच्छा हो जाएगा। अब मंगरेल और अजवाइन को अच्छी तरह हाथों से मैश करके थोड़ा सा इसमें आधा टेबल स्पून उसको ऐड कर दें। सादा नमक अपने स्वाद अनुसार इसको भी आधा टेबल स्पून डाल दें। अब हल्दी मिलाकर हम लोग अच्छे से इस मिश्रण को तैयार कर लेंगे, जिससे बिल्कुल लम्स ना बना रहे। इसलिए हम लोग इस मिश्रण को बनाते समय ध्यान रखेंगे कि बिल्कुल भी लम्स ना बने, अच्छे से इसको फेंट लें। अब कढ़ाई को गैस पे हाई फ्लेम पे रख दें। हाथ लगाकर ऊपर से चेक कर लें तेल गर्म हो गया है, तभी जाकर इसमें पकौड़ी डालें, नहीं तो आपकी पकौड़ी आपस में चिपक सकती हैं। ध्यान रहे तेल बहुत गर्म है, पकौड़ी को डालते समय अपने हाथों को थोड़ा ऊपर ही रखें और पकौड़ी के बीच में जगह छोड़ें, जिससे पकौड़ी आपस में चिपके ना। और एक से दो मिनट होने के बाद ही पकौड़ी को पलटें, नहीं तो ये पकौड़ी आपके बीच से टूट सकती है। एक से दो मिनट बाद देखिए कितनी सुनहरे कलर में हमारी पकौड़ी बन चुकी है। अब हम सारी पकौड़ी को निकाल लेंगे। ऐसे ही सारी पकौड़ियों को हम एक साथ तल लेंगे। वीडियो लंबा ना हो इस वजह से मैंने यहाँ पे स्किप कर दिया। ये देखिए हमारी सारी पकौड़ियाँ एक साथ बन के तैयार हो गई हैं। अब हम लोग बेसन का मिक्सचर बना के कढ़ी के लिए रेडी करते हैं। यहाँ हमने दो बड़े चम्मच बेसन लिया है। अब इसको हम जिस भगोने में पकौड़ी बनाए थे उसी भगोने में इसमें मिक्सचर तैयार करेंगे। पानी का घोल थोड़ा थोड़ा डालें, नहीं तो बेसन आपस में क्या है कि ढोके टाइप बन जाएगा, जिससे आपका कढ़ी बनाते समय उसमें बबल्स आ जाएंगे और वो कढ़ी बिल्कुल भी अच्छी नहीं होगी, वो कढ़ी आपकी फट सकती है। इसलिए थोड़े थोड़े पानी का यूज़ करके आप अच्छे से अपने हाथों के द्वारा बेसन को फेंट लें। और जैसे ही तेल गर्म हो जाए उसमें जीरा डालें और जो भी इंग्रेडिएंट्स हमने दिखाया था, मिर्च, तेज़पत्ता, लाल मिर्च, लौंग, बड़ी इलायची, दालचीनी सभी को एक साथ डालकर मिश्रण को अच्छे से चला दें, नहीं तो आपका ये मिश्रण जल सकता है। एक से दो मिनट बाद आप देखेंगे कि आपके मिश्रण का कलर थोड़ा चेंज हो जाए। अब आपका मिश्रण पूरी तरीके से मसालों के लिए रेडी है। अब हमने इसमें कस्तूरी लाल मिर्च, हल्दी, गरम मसाला और एवरेस्ट गरम मसाला आधा स्पून जो कि हमने स्टार्टिंग में दिखाया था, सबको डाल के अच्छे से भून लेना है। याद रहे मिश्रण जले ना, इसलिए हमने अपने हाथों को हमेशा चलाना है। एक मिनट भून लेना है, इससे ज़्यादा आपको मिश्रण को नहीं भूनना है। एक मिनट भूनने के बाद अब हमने जो बेसन और पानी का घोल तैयार करना था, इसमें धीरे धीरे करके पूरा घोल डाल देंगे। घोल डालने के बाद तुरंत आप इसको चलाना शुरू कर दें, नहीं तो आपका बेसन नीचे से लग सकता है। ये देखिए कितना बढ़िया कढ़ी का कलर आया है। अब हम इसको कंटिन्यू चलाएंगे, नहीं तो ये लग सकता है। ये कढ़ी थोड़ी थोड़ी फूल के ऊपर आएगी, जिससे आप चलाएंगे तो यह कढ़ी बहेगी नहीं, इसलिए आप कढ़ी को डायरेक्टली कभी भी छोड़े ना, इसको हमेशा चलाते रहें। ये देखिए अब कढ़ी फूल रही है, हम इसको चलाते रहेंगे तो कढ़ी कभी भी कढ़ाई से बाहर नहीं आएगी, यह धीरे धीरे बैठ जाएगी तलवे में। ये देखिए अब बड़े-बड़े बबल्स हमारी कढ़ी में उठने लगे हैं। इसका मतलब ये हुआ कि हमारी कढ़ी पूरी तरीके से पक चुकी है। अब हम जो पकौड़ी बनाए थे, धीरे-धीरे इस पकौड़ी को इस कढ़ी में डाल देंगे। याद रहे इसमें बबल्स उठते हैं, जिससे आपके हाथों पे छींटे भी जा सकते हैं। सारी पकौड़ी डालने के बाद आप स्वाद अनुसार इसमें नमक डालें। आधा टेबल स्पून इसमें काला नमक और जीरे का पाउडर डालें, जिससे कढ़ी का टेस्ट दोगुना हो जाता है। अब इसमें लास्ट में बारीक कटा हुआ धनिए से इसको गार्निश कर दें, जिससे हमारी कढ़ी का टेस्ट और अच्छा हो जाए। अब हमारी कढ़ी पूरी तरीके से पक चुकी है। अब इसको अच्छे से मैश कर दें, अच्छे से मिक्सर को मिला दें और दो से तीन मिनट तक इसको हाई फ्लेम पे और पकने दें। दो से तीन मिनट हाई फ्लेम पे पकने के बाद गैस को बंद कर दें और कढ़ी को पूरी तरीके से ठंडी होने दें। ये देखिए आपकी कढ़ी इस तरह से दिखती है और खाने में बहुत ही टेस्टी है। चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब ज़रूर करें।